जिसकी ज़िंदगी जीवन साथी के इर्द गिर्द घूमने वाली है, जीवन साथी साथ निभाना, ऐसा सोचना है, कैसा होगा जीवन साथी, क्या होगा मेरे जीवन साथी में, जीवन साथी जीवन साथी जीवन साथी। ऐसे कुछ हैं हमारे सूर्य सप्तम भाव में रहने वाले व्यक्ति। और भी बातें हैं, और भी बातें हैं दर्शकों, तो सब डिटेल में देखते हैं। आइए आज के इस वीडियो के अंदर। मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं दर्शकों। सबसे पहले देखिए कि सूर्य सप्तम भाव में होते हैं तो आपकी कुंडली में कहां पर बैठे दिखते हैं। जहां इस जन्मपत्री में आपको सन या सूर्य लिखे दिख रहे हैं, ठीक वैसे ही आपकी जन्मपत्री में भी वहीं पर सूर्य या सन लिखे होने चाहिए। तो उनके फलों के बारे में, उनके अच्छी बुरी स्थिति के बारे में आज बात करते हैं। यहाँ पर आपको बहुत अच्छा सामाजिक व्यक्ति बनाते हैं जो कहीं ना कहीं समाज में अपना नाम कमा लेता है। लोगों के बीच में बैठना, बात करना बहुत पसंद होता है। हुनर, स्किल्स, टैलेंट बहुत सीखता है ये इंसान। ज़िंदगी में आगे बढ़ने की हिम्मत बहुत करता है। कैसे भी परिवार में पैदा हुआ हो, अपनी ज़िंदगी को एक तरक्की की राह पे ले जाने की क्षमता तो ये रखता ही है। इसलिए कुछ भी कर गुजरने से घबराता नहीं है और ज़िंदगी में आगे बढ़ता रहता है। कभी-कभी इनके परिवार में पहले बहुत धन संपत्ति होती है, पर इनके पैदा होने के बाद जब ये बड़े होते हैं और इन्हें उस धन संपत्ति को भोगने का समय आता है, उससे पहले ही वो धन संपत्ति नष्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि सप्तम भाव का सूर्य आपसे मेहनत करवाने वाला है अच्छी खासी, पर रिजल्ट भी देगा। कुछ लोगों के साथ तो मैंने देखा है दर्शकों कि सप्तम भाव का सूर्य सरकारी नौकरी ज़रूर देता है। सरकारी नौकरी नहीं दिया तो सरकार से संबंधित कार्य ज़रूर देता है। लेकिन सरकारी नौकरी के साथ साथ एक बात खास ध्यान रखिएगा, नौकरी कोई और भी मिल सकती है आपको, पर आप उसमें तरक्की अच्छी करेंगे। सप्तम भाव वाले सूर्य को ना मैं एक बात ज़रूर कहता हूँ दर्शकों कि आप partnership तो हज़ार बार सोच के करना। क्यों? क्योंकि यही वो आने वाली है बात जो मैं कह रहा था शुरुआत में, जीवन साथी जीवन साथी। आपका जीवन साथी मिजाज में गर्म होंगे, तो वो पुरुष हो या महिला हो, वो कोई भी हो, बात वही है कि जिसके सप्तम भाव में सूर्य हैं उसका जीवन साथी उसको गर्म मिजाज मिलेगा, तुनक मिजाज मिलेगा। एक ऐसा व्यक्ति होगा जो बड़ी जल्दी बातों को बुरा मान जाता है, उससे संभल संभल के बोलना पड़ता है और बातों के मतलब भी डिफरेंट डिफरेंट निकाल लेता है। तो इसीलिए या निकाल लेती है, ठीक है, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग पे मत जाइएगा, मैं सिर्फ जीवन साथी की बात कर रहा हूँ। साथ में आपको पर एक बात और है, आपका जीवन साथी आपका सही में साथ बहुत अच्छा देता है, साथ नहीं छोड़ता है, ये उसकी नेचर के अंदर होगा, क्योंकि आपके सप्तम भाव में सूर्य है इसलिए थोड़ी गर्मजोशी मिल जाती है। भाई सूर्य तो है ही ना सबसे गर्म प्लेनेट, तो इसके कारण थोड़ी गर्मजोशी मिल जाती है। बस यही एक बात होती है इसके अंदर जो खास ध्यान रखने की है। ऐसा नहीं है कि जीवन साथी खराब होता है, लेकिन जब व्यवसाय में ये बात होगी ना पार्टनरशिप में, तो आप क्यों खामखा सामने वाले की बात सुनोगे? ये तो एक कॉमर्शियल बात हो गई ना। तो ठीक है भाई, तुम अपने रास्ते हम अपने रास्ते, तो इसलिए कह रहा हूँ पार्टनरशिप हज़ार बार सोच के कीजिएगा। सप्तम भाव के सूर्य आपको एक अच्छे और सुंदर व्यक्तित्व का व्यक्ति बनाते हैं। कहने का मतलब आपकी फीचर्स शार्प होते हैं। पर कभी-कभी मैंने एक चीज़ देखी है, बहुत डिफरेंट चीज़ देखी है, वो ये है कि ऐसे लोगों के साथ ज़िंदगी में मान सम्मान के साथ साथ कोई ना कोई एक हानि साथ चलती है, या ये कह लो क्योंकि बोलने में स्पष्ट होते हैं, समाज में स्पष्ट होते हैं, सीधी बात करते हैं, डरपोक होते नहीं हैं आप लोग, तो इसलिए आप लोगों को ना बदनाम करने की कोशिश करी जाती है दर्शकों, जो मैं कहना चाह रहा हूँ। तो आप ना इसकी परवाह सच में ही मत करना और अपने परिवार वालों से भी कहना कि इसकी परवाह ना करें, क्योंकि आप सही में बुरे व्यक्ति तो हैं नहीं, पर आपकी ख्याति, आपके नाम, आपके बोलने के अंदाज़, आपके लोगों के जीवन में साथ रहने के अंदाज़ के कारण लोग आपको बदनाम करने की कोशिश करते हैं। और यही मैं कह रहा हूँ कि मान सम्मान के साथ साथ बदनामी का दामन साथ साथ चलता रहता है, ऐसा सप्तम भाव में सूर्य रिजल्ट देता है। आप सप्तम भाव के सूर्य के अंदर जब जीवन बिता रहे होते हैं तो लोगों के बीच में आपको प्रेम मिलता है। आप बॉस बहुत अच्छे होते हो, आप लोगों का ध्यान रखते हो, अपने जूनियर्स का भी ध्यान रखते हो, पर आप जूनियर अच्छे नहीं होते हो, यानी आप अपने बॉस का ध्यान नहीं रखते हो। भाई अपने बॉस की मानते ही नहीं हो, जो आपने कहा है वो बात होनी चाहिए, वो थोड़ी सी दिक्कत वाली बात आ जाती है। पर हाँ, आपके संगी साथी आपके साथ खुश रहते हैं, आप किसी को इस विषय में कोई दिक्कत पैदा नहीं करते हैं। जहाँ तक घूमने फिरने की बात करें तो सप्तम भाव के सूर्य वाले घूमना फिरना बहुत पसंद करते हैं, पर इनके व्यवहार में ना एक अजीब सी बात आती है। कभी-कभी बहुत खुश नजर आते हैं और कभी-कभी बिल्कुल गुमसुम, जिसमें कि गुमसुम की स्थिति ज़्यादा इनके अंदर देखी जाती है। लोग सोचते हैं कि यार इतना कम क्यों बोलते हैं। सच्ची बात यह है कि दर्शकों, ये हम जानते हैं कि आप हर किसी से अपने मन की बात नहीं करते हैं। जब समय आता है तभी सारी बात सामने वाले से कहते हैं या समाज में बोलते हैं, नहीं तो हर वक्त ज़बान चलाते रहना सप्तम भाव के सूर्य की खास पसंद नहीं होता। ये कुछ ऐसा व्यक्ति हुआ जिसे समझ लीजिए कि वो पहले सामने वालों को जज कर रहा है, समझ रहा है, आसपास वालों को देख रहा है, उनके व्यवहार को समझ रहा है, उसके बाद ही सामने वाले के साथ अच्छे संबंध जोड़ने की कोशिश कर रहा है। सप्तम भाव के सूर्य के साथ एक और ख़ास बात होती है, वो ये होती है दर्शकों कि आप कहीं ना कहीं धन संपत्ति को अपने घर वालों को पूरी तरह से डोनेट कर देते हैं। इसको ऐसा कह सकते हैं कि आपकी कमाई के ऊपर आपके घर वाले कभी-कभी डिपेंड होते हैं। गलत सही नहीं कह रहा मैं, मैं योग बता रहा हूँ आपको कि कहीं ना कहीं आप अपने मामले में कंजूस बिल्कुल नहीं होते हो, अपने परिवार के मामले में कंजूस बिल्कुल नहीं होते हो, बल्कि अपने मामले में कंजूस होते हो, अपने पर खर्चा नहीं करते। वहाँ पर जितने जुगाड़ लगाने हैं लगा लो, इसलिए वहाँ पर आपको ईश्वर कृपा देगा क्योंकि आप दूसरों को बहुत हेल्प करते हो, ये बात फैक्ट है। सप्तम भाव के सूर्य आपको एक काबिलियत देता है जिसके कारण आप अपनी तकलीफ किसी को नहीं बताते हो, और ये बात फैक्ट है कि आपको तकलीफ मन में ज़्यादा होती है, तन में कम होती है, और धन में तो और भी कम होती है। इसका कहने का मतलब धन योग आपकी कुंडली में बन जाता है, पर मन का शुभ योग थोड़ा दिक्कत से बनता है, मन कहीं ना कहीं दुखी तो रहता है, ये बात मैं समझ सकता हूँ। सप्तम भाव के सूर्य वाले को ना सुबह उठकर सूर्य को जल चढ़ाने की आदत ज़रूर बना लेनी चाहिए। ये एक उपाय बहुत ज़रूरी है आपके लिए। कुछ मीठा डाल के करेंगे ना, जल डालेंगे तो वो और भी अच्छा रहेगा, जिसे हम सूर्य को अर्घ देना कहते हैं। वो आपके मन को थोड़ी बहुत शांति देगा और कहीं ना कहीं मार्गदर्शन भी देगा। आप लोगों को थोड़ा सा अपने गुस्से से बच के रहना चाहिए, क्योंकि वो गुस्सा आपको खुद को हानि करने वाला है और अंदरूनी तौर पर आपको खून से संबंधित यानी ब्लड प्रेशर भी हो सकता है या अन्य कोई इन्फेक्शन की बीमारी भी दे सकता है, जो कि सप्तम भाव के सूर्य का असली इम्पैक्ट हो सकता है आपके शरीर के ऊपर। पढ़ाई लिखाई को लेके कोई दिक्कत पेश नहीं करेगा, आपको बुद्धिमान भी बनाता है, आप पढ़ भी सकते हैं, पढ़ने का मौका नहीं मिला तो नॉलेज भी ले सकते हैं, उस विषय में सप्तम भाव के सूर्य आपको परेशान नहीं करते हैं। संतान पक्ष की अगर हम बात करते हैं तो आपको संतान का सुख अवश्य मिलेगा। सप्तम भाव के सूर्य के कारण विलंब से मिल सकता है पर मिलेगा अवश्य। हाँ, सप्तम भाव के सूर्य को पिता का सुख नहीं मिलता। अब ये बात क्या हुई, पिता का सुख का मतलब ये रहा क्योंकि आपके विचार और उनके विचार थोड़े अलग होंगे। आप उनसे कहेंगे कभी नहीं, पर ये बात सच है कि आपको जीवन को देखने का आपका तरीका अलग है और उनका देखने का तरीका अलग है। इस कारण कभी-कभी मतभेद हो जाते हैं, पर फिर भी इस स्थिति के साथ आप अपने आप को मैनेज करना जानते हैं और अच्छे से उस काबिलियत से सारी चीज़ों को मैनेज कर लेते हैं दर्शकों। तो ये है सप्तम भाव के सूर्य का फल। अन्य घरों में सूर्य का फल देखना है तो उन वीडियोस के देखिए जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या किसी और प्लेनेट का अन्य बारह घरों में फल देखना है तो वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देख सकते हैं आप। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अन्य वीडियोस को भी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।